बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू Smiley Food और मैं हूं Nahid. आज मैं बनाऊंगी सिंपल और टेस्टी Chicken Biryani. बाहर के तैयार बिरयानी मसाले से भी किस तरह जायकेदार बिरयानी बनाते हैं वो भी आपको बताऊंगी। तो चलिए चावल और चिकन मसाले को मैं किस तरह से लेयर लगाती हूँ और टेस्टी Chicken Biryani बनाती हूँ देख लेते हैं।
Simple Chicken biryani बनाने के लिए सबसे पहले मैंने गैस पे एक कढ़ाई रखी हूँ, उसमें डालेंगे एक कप तेल। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तेल गरम हो गया है, इसमें डालेंगे प्याज। तो यहाँ पर पाँच मीडियम साइज़ की प्याज को देखिए मैंने इस तरह से बारीक बारीक काट ली हूँ और इस तरह से एक एक प्याज के लच्छे अलग अलग कर लेना है, जिसकी वजह से प्याज अच्छी तरह से क्रिस्पी हो जाती है। प्याज को हमें अच्छा सा गोल्डन होने तक फ्राई करना है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। थोड़ा सा नमक भी डाल देते हैं ताकि प्याज जल्दी से फ्राई हो जाए। ये देखिए चम्मच चलाते हुए इस तरह से प्याज को अच्छा सा गोल्डन होने तक फ्राई कर लेना है। तो प्याज, सभी प्याज अच्छे से गोल्डन हो जाती है। अब गैस की फ्लेम मैं बिल्कुल धीमी कर देती हूँ क्योंकि थोड़ी सी प्याज इसमें से मुझे निकालनी है तो जले नहीं इसके लिए। तो आप चाहे तो गैस बंद करके भी थोड़ी सी प्याज निकाल सकते हो। तो चावलों में थोड़ी सी प्याज हम ऊपर से डालते हैं ना, तो चावलों में भी ये फ्राई प्याज का बहुत ही अच्छा टेस्ट और खुशबू आ जाती है। तो देखिए जो प्याज अच्छे से फ्राई हो गई, मैं थोड़ी सी इसमें से निकाल लूँगी। गैस की फ्लेम बिल्कुल धीमी रखें ताकि प्याज जले नहीं। ये देखिए थोड़ी सी निकाल लिए। बाकी प्याज में अब चिकन डाल देंगे फ़ौरन हम। तो यहाँ पर मैंने एक किलो चिकन ली हूँ, थोड़े से बड़े साइज़ के पीस रखी हूँ मैंने, ये डाल देते। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। और फटाफट से इसे प्याज में मिला देंगे ताकि प्याज जले नहीं। गैस की फ्लेम अभी भी मैंने धीमी रखी है। हम इस तरह से चिकन को फ्राई करके लेते हैं ना, तो चिकन में भी बहुत अच्छा फ्लेवर आ जाता है। ये जो फ्राई प्याज का है तो फ्लेवर काफ़ी अच्छा आता है। अब देखिए साथ में ही हम डाल देंगे अदरक लहसुन और मिर्च का पेस्ट। तो यहाँ पर है दो चम्मच अदरक लहसुन का पेस्ट और पाँच से छः हरी मिर्च है। तीनों को मैंने साथ में मिक्सर में पीस ली और पेस्ट तैयार कर ली, ये डाल देते हैं। अब गैस की फ्लेम हम तेज़ कर देंगे और सभी चीज़ों को मिला देते हैं ताकि अदरक लहसुन भी अच्छे से भून जाए इसमें और चिकन भी हमारा बहुत अच्छे से फ्राई हो जाए। साथ ही में मैं टमाटर भी डाल देती हूँ ताकि टमाटर भी अच्छे से नरम हो जाए। तीन छोटे साइज़ के टमाटर है, इस तरह से काट ली हूँ मैंने। आप चाहे तो टमाटर का पेस्ट भी बनाकर डाल सकते हो। और टमाटर, अदरक लहसुन, हरी मिर्च और चिकन को हम दो से तीन मिनट के लिए तेज़ आंच पर अच्छी तरह से भून लेते हैं। तीन से चार मिनट तक मैंने अच्छी तरह से मसाले में चिकन को भून लिया है। ये देखिए टमाटर भी बहुत अच्छी तरह से नरम हो गए, मसाले में बहुत अच्छी तरह से घुल मिल गए हैं। बाकी सारे मसाले डाल देते हैं हम इसमें। तो मैं डाल रही हूँ बाज़ार का तैयार बिरयानी मसाला, मुमताज़ का है ये। आप कोई भी बिरयानी मसाला ले सकते हो। तो चार चम्मच बिरयानी मसाला डाल रही हूँ मैं। एक चम्मच ली हूँ मैंने फुल भर के लाल मिर्च का पाउडर, आप मिर्च अपने टेस्ट के हिसाब से कर दे। थोड़ी सी है हल्दी पाउडर, एक चम्मच है धनिया पाउडर। नमक डालेंगे हम टेस्ट के मुताबिक। और यहाँ पर मैंने चार से पाँच चम्मच दही ली हूँ। ये फ्रेश दही है, खट्टा दही नहीं है तो ये भी डाल देते हैं। इसे फेंट कर डालना है। थोड़े से पुदीने के पत्ते भी डाल देते हैं। मसाले में ये गल भी जाएंगे और फ्लेवर भी बहुत अच्छा आता है। अब सभी चीज़ों को हम अच्छी तरह से मिक्स कर लेते हैं। बिरयानी पकती है वही टाइम पर पता चल जाता है खुशबू से कि बिरयानी बन रही है। इस बिरयानी को आप Ramzan महीने में ज़रूर बनाइए, काफ़ी ज़्यादा टेस्टी बनती है, क्योंकि ऐसे हमारे Ramzan महीने में रोज़े होते हैं और ये झटपट बनने वाली बिरयानी है, काफ़ी ज़्यादा टेस्टी बनती है। एक तरफ आप मसाला तैयार कर ले और मसाला तैयार करने से पहले चावल भिगो कर रख दे तो ये जल्दी हो जाती है। तो अभी मैंने साइड के गैस पे पानी भी गर्म करने के लिए रख दी हूँ चावलों को उबालने के लिए, तो जल्दी हो जाती है। हमें इबादत करने का भी अच्छा मौका मिल जाता है और बिरयानी तो ऐसे भी सभी को पसंद आती है, तो आप इस तरह से ज़रूर बनाइए। ये देखिए अच्छी तरह से सभी चीज़ों को मैंने मिक्स कर दी हूँ। तो अब मैं गैस की फ्लेम धीमी कर दूंगी और धीमी आंच पर ढककर चिकन में थोड़ी सी कसर बाकी रहे वहाँ तक पकने देते हैं। तो इसमें पानी बिल्कुल भी नहीं डाल रही हूँ मैं, क्योंकि चिकन में का जो पानी है, टमाटर का पानी और अभी हमने दही डाला है ना, तो उसी के पानी में चिकन हमारा अच्छी तरह से गल जाएगा। तो बिल्कुल धीमी आंच कर दे, वहाँ तक हम चावलों को भी उबाल लेते हैं। चिकन को साइड के गैस पे रख दिया गलने के लिए। वहाँ तक देखिए यहाँ पर मैंने चावलों के लिए पानी गर्म कर लिया है। तो जब भी बिरयानी के चावल बनाते हैं तो पानी ज़्यादा ही लेना है, क्योंकि चावलों को हम छान लेते हैं पानी में से। अब यहाँ पर तीन चम्मच फुल भर के मैंने नमक ले ली हूँ। चावलों को छान लेते हैं ना, इसीलिए नमक ज़्यादा डालना पड़ता है। यहाँ पर मैंने तीन से चार हरी मिर्च ले ली हूँ। बिरयानी में दिखकर भी अच्छी आती है, थोड़ा सा चावलों में भी फ्लेवर आ जाता है। तो एक दालचीनी का टुकड़ा है, दो तेज़ पत्ता है, तीन हरी इलायची और एक वादिया का फूल है। एक चम्मच तेल ले ली हूँ मैंने, इससे चावल हमारे छुट्टे छुट्टे बनकर तैयार होते। थोड़ा सा नींबू का रस है और ये खड़े मसाले भी डाल देते हैं, तो चावलों में बहुत अच्छा फ्लेवर आ जाता है। अब देखिए पानी अच्छी तरह से गर्म हो जाए उसके बाद हमें चावलों को डाल देना है। तो ये दावत के बासमती लॉन्ग ग्रेन चावल है, इसे मैंने आधा घंटा पहले अच्छे से धोकर भीगने के लिए रख दी थी। तो आधा घंटा हो चुका है, चावल भीग चुके हैं। ये डाल देते हैं हम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। और चावलों को हमें नाइन्टी परसेंट तक कुक करना है। बाकी के चावलों को हम चिकन के साथ पकाएंगे दम पर। बिरयानी में आप चावल अच्छी क्वालिटी के लोगे ना तो उससे बिरयानी में खाने में मज़ा भी आता है और देखने में भी बिरयानी बहुत ज़ोरदार लगती है। एक बार मिक्स कर लेते हैं हल्के हाथों से, क्योंकि चावल भीगे हुए तो टूटे नहीं। अब इसे ढक्कन ढाके बिना ही खुले में हमें नब्बे परसेंट तक यानी नाइन्टी परसेंट तक कुक कर लेना है। तो चार से पाँच मिनट में ही चावल अच्छी तरह से बॉईल हो जाते हैं। तो अभी थोड़ी सी कनी हमें चेक करना है कि बाकी है कि नहीं। ये देखिए हल्की सी कसर चावलों में बाकी है। तो फटाफट से ये चावलों को हम छान लेते और एक बड़े से बर्तन में हम निकाल कर फैला देंगे इसे।
साइड पर चिकन पक रहा है हमारा, वहाँ तक चावल भी हमारे बॉयल हो गए। तो जो लोग बैचलर हैं वो लोग भी ये बिरयानी को बहुत ही आसानी से बना लेंगे, क्योंकि बहुत ही सिंपल तरीके से ये बिरयानी की रेसिपी दे रही हूँ मैं आप लोगों के साथ। एंड तक ये रेसिपी को आपने पूरी देखना है। चिकन को भी चेक कर लेते हैं हम। बीच में मैंने एक बार इसे चेक कर ली थी और यहाँ पर सात से आठ मिनट हो चुके हैं चिकन को गलते हुए। ये देखिए मैंने पानी बिल्कुल भी नहीं डाली थी, जो चिकन का पानी, दही टमाटर का पानी था, उसी में हमारा चिकन बहुत अच्छी तरह से गल गया है। बिल्कुल हल्की सी कसर बाकी है जो दम पर पक जाएगा। तो अभी थोड़ा सा मीडियम फ्लेम कर देती हूँ मैं और मसाले को हल्का सा सुखा लेते हैं। आप चाहे तो इस टाइम पर ये कौरमे को रोटी के साथ, ब्रेड के साथ, नान के साथ खा सकते हो, अगर किसी को कौरमा खाना पसंद है तो। ज़बरदस्त कौरमा तैयार हुआ है हमारा। मैंने ज़्यादा करके घर के ही नॉर्मल मसाले डाले ये बिरयानी में, सिर्फ जो तैयार बिरयानी का मसाला था उसी को डाली हूँ मैंने। ये देखिए दो मिनट हो गए, मसाला अच्छी तरह से सूख गया है, भुना हुआ मसाला तैयार हो गया है। अब मैं गैस बंद कर देती हूँ और बिरयानी को दम पर लगाएंगे हम। जिस पतीले में मैंने चावल को उबाली हूँ उसी पतीले में मैं चावल को यानी बिरयानी को दम पर रखने वाली हूँ। तो आधे चावल डाल देती हूँ मैं, इस तरह से फैला देंगे। आधे चावल डाल दी हूँ मैंने यहाँ पर। अब जो चिकन का मसाला तैयार किया है हमने उसे डालेंगे। तो इस तरह से जो झारा है तो ये इससे डालेंगे ताकि तेल हमारे चिकन के मसाले के साथ ना आए। ये देखिए मसाला और चिकन ले रही हूँ मैं, तो एक तरफ इस तरह से मैं डाल देती हूँ सभी चिकन को। आज मैं मसाला अलग टाइप से डाल रही हूँ ताकि हमें सफ़ेद चावल चाहिए, वाइट चावल, तो वो भी आराम से मिल जाए। तो एक तरफ इस तरह से मसाला फैला दूँगी मैं। ये देखिए तेल बचा है, बाकी सब मसाला और चिकन मैंने डाल दिया है। अब हम आधे बचे हुए चावल डाल देंगे। इस तरह से क्या होगा, जब हमने आधे चिकन को एक तरफ डाला है तो वाइट चावल जिसे खाने वाइट चावल भी आराम से मिल जाते हैं। चावलों को अच्छी तरह से फैला देंगे हम। तो चावलों की दो लेयर लगाई है मैंने और चिकन के मसाले की सिर्फ एक ही लेयर लगाई है। अब ये मसाले वाला तेल ले लेते हैं हम, ऊपर से डालेंगे तो सभी चावलों में अच्छी तरह से फैल जाता है, चावलों में तेल अच्छी तरह से आ जाता है। तो इस तरह से फैलाते हुए डाल देंगे। तो इसे भी मैंने जहाँ पर चिकन डाली थी उधर ही डाल रही हूँ। यहाँ पर डाल दिया है मैंने सभी तेल। एक पिंच मैंने पीला फूड कलर लिया है, उसे एक चम्मच पानी डालकर घोल लिया अच्छी तरह से, वो डाल देंगे। तो एक ही तरफ डाल रही हूँ मैं उसे भी, ये देखिए डाल दिया है। अब थोड़े से पुदीने के पत्ते और थोड़ा सा हरा धनिया डाल देंगे। और जो हमने फ्राई प्याज बचा कर रखी थी ना, तो वो डाल देंगे।
अब इसे ढककर हम मीडियम से थोड़ी सी कम आंच रखेंगे और आठ से दस मिनट के लिए दम पर पकाना है। बिरयानी को दम पर रखे हुए दस से बारह मिनट हो गए हैं। माशाल्लाह खुशबू ही खुशबू आ रही है। और अब मैं गैस बंद कर देती हूँ क्योंकि बिरयानी अच्छी तरह से दम पर हमारी पक चुकी है। और देखिए बिल्कुल ही सिंपल तरीके से मैंने इसे बनाई हूँ। ये देखिए चावल का दाना भी एक एक खिला खिला है हमारा। ये देखिए, तो इस तरह से एक ही तरफ कलर डालने से आपको वाइट चावल अलग से मिल जाते हैं और कलर वाले चावल चाहिए तो वो अलग से मिल जाते हैं। इस तरह से चिकन जब एक ही साइड डालते हैं ना तो आसानी भी हो जाती है चावलों में हमें सर्व करने के लिए। तो वो चिकन भी इसमें बहुत ही अच्छी तरह से पक चुका है। चलिए गर्मा गर्म हम इसे डिश आउट कर लेते हैं।